नमस्कार मित्र बंधुओं, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे एवं मजे में होंगे। मित्रों, आज का जो हमारा वीडियो है वो अंग्रेजी अल्फ़ाबेट के आर नाम वाले जातक और जी नाम वाले जातक, इन दोनों के लिए बेहद महत्वपूर्ण और उपयोगी है, क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूं कि इन दोनों को शादी करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए। इन दोनों के बीच में जो संबंध बनेगा, आखिर वो संबंध कैसा रहेगा। मित्रों, सवाल महत्वपूर्ण है और इसका जो उत्तर है वो और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को सुनिएगा। तो आइए अब वीडियो की शुरुआत करते हैं और जानते हैं आप दोनों के आपसी जीवन के बारे में। मित्रों, आर नाम वाले जातक और जी नाम वाले जातक अगर किसी भी प्रकार के संबंध में आते हैं तो आप दोनों के बीच में एक समानता बहुत ज़्यादा होती है। इस नाम के जो लोग होते हैं वो एक समान होते हैं। इन दोनों की अपने अपने जीवन के प्रति जो संस्कृति होती है वो भी एक समान होती है और ये दोनों हमेशा अपने जीवन में अपने अपने विचार को, अपने अपने संस्कृति को बहुत ज़्यादा महत्व और सम्मान देते हैं। लेकिन इसके अलावा जो आर नाम वाले जातक होते हैं वो बहुत ज़्यादा शांत और गंभीर होते हैं और अपने आने वाले समय के प्रति ये बेहद आशावादी होते हैं। कभी भी अपने जीवन में अपने वर्तमान समय को, अपने आने वाले समय को ये बर्बाद बिल्कुल भी नहीं करते हैं और समय का महत्व ये बहुत अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं। मित्रों, इस नाम के जो लोग होते हैं वो अपने दाम्पत्य जीवन में, अपने प्रेम जीवन में, अपने पारिवारिक जीवन में बहुत ज़्यादा लॉयल होते हैं और कभी भी किसी भी इंसान के साथ में कोई भी छल कपट, कोई भी धोखाधड़ी ये बिल्कुल भी नहीं करते हैं। वैसे इसके अलावा जो जी नाम के जातक हैं, अगर हम उनकी बात करें तो वो भी अपने जीवन साथी के प्रति बेहद आशावादी होते हैं। अपने जीवन साथी के विचारों का सम्मान, उनके दृष्टिकोण का सम्मान ये बहुत ज़्यादा करते हैं और कभी भी अपने जीवन साथी के साथ में अपने आप को अलग करना, अपने जीवन साथी की बातों को अनसुना करना इनको पसंद नहीं होता है। मित्रों, इस नाम के जो लोग होते हैं इनको आज़ाद होना, स्वतंत्र होना बहुत ज़्यादा पसंद होता है और ये हमेशा अपने जीवन में अपने आज़ादी को, अपने स्वतंत्रता को बहुत ज़्यादा सम्मान देते हैं। लेकिन अपने आज़ादी के साथ में अपने जीवन साथी के आज़ादी को भी ये महत्व अवश्य देते हैं। मित्रों, आर नाम के जातक और जी नाम के जातक, इन दोनों के बारे में हमने सुना और जाना। इन दोनों के बारे में इतनी बातों को जानने के बाद यदि हम ये जानना चाहें कि आपको शादी करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए, मित्रों, आप दोनों के बीच में जो संबंध बनेगा वो मजबूत रहेगा। अगर आप शादी करते हैं तो आप दोनों का दाम्पत्य जीवन, आपका वैवाहिक जीवन बहुत ज़्यादा मधुर और रोमांचक होगा।
मित्रों, अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो नीचे में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मैं उम्मीद करता हूं अब तक आपने वीडियो लाइक कर दिया होगा, Vaidik Baba को आपने सब्सक्राइब अवश्य कर दिया होगा और वीडियो के नीचे में जय महादेव आप कमेंट कर दीजिएगा। तो हमारी आपकी मुलाकात होगी फिर एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।